जय हिंद दोस्तों, मैं हूं चेतन साहू और Eve Trips पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको भगवान श्री राम की नगरी Ayodhya के बारे में जानकारी देने वाला हूं। यदि आप Ayodhya का टूर प्लान कर रहे हैं तो Ayodhya कब जाएं, कैसे जाएं, कहां रुकें, Ayodhya में कहां-कहां घूमें, इस पूरे टूर के दौरान आपका कुल कितना खर्चा आएगा, दोस्तों ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो और हमारे फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Ayodhya के कण कण में भगवान राम बसे हैं और यहाँ पर आपको जगह जगह भगवान राम के होने का एहसास होगा। यहाँ आपको भगवान राम के जन्म स्थल यानी कि जिस जगह पर भगवान राम का जन्म हुआ था, एग्जैक्टली वही जगह ram janmabhoomi देखने को मिलेगी। फिर आप वो जगह देखेंगे जहां पर भगवान राम अपने तीनों भाइयों के साथ नहाया करते थे, यानी कि सरयू नदी। यहाँ पर आपको सरयू नदी देखने को मिलेगी जहां पर भगवान राम अपने भाइयों के साथ नहाया करते थे। यहाँ पर आपको कनक भवन देखने को मिलेगा जहां पर भगवान राम सीता माता के साथ स्वयं रहा करते थे। ये वही जगह है जहां पर भगवान राम ने समय बिताया है, वो रहे हैं यहाँ पर। फिर यहाँ पर आपको दशरथ महल देखने को मिलेगा जहाँ पर भगवान राम को 14 वर्ष के वनवास का आदेश मिला था। तो ये सारी चीज़ें आप महसूस करेंगे Ayodhya में जब जाएंगे तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी और आपको भगवान राम के होने का एहसास जरूर होगा। वैसे तो आप Ayodhya पूरे साल में कभी भी जा सकते हैं। थोड़ी गर्मियों के मौसम को आप अवॉइड कर सकते हैं, जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है तो आप ना जाएं, क्योंकि फिर धूप तेज होती है, टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है, तो आपको घूमने में दिक्कत होगी। उसके अलावा आप पूरे साल में कभी भी Ayodhya घूमने जा सकते हैं। Ayodhya जाने का जो बेस्ट टाइम है वो है दीपावली का समय। आप दीपावली के टाइम पर अगर Ayodhya जाते हैं तो अपने आप को काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली महसूस करेंगे, क्योंकि दीपावली के टाइम पर Ayodhya में इतनी ज़्यादा रौनक रहती है, इतनी ज़्यादा सजावट रहती है जो आप पूरे हिंदुस्तान में कहीं नहीं देखेंगे। क्योंकि दीपावली की जो शुरुआत है वो Ayodhya जी से ही शुरू हुई है। यानी कि जब भगवान श्री राम, सीता माता, लक्ष्मण जी और हनुमान जी रावण का वध करके वापस जब Ayodhya आ रहे थे, वह वापस Ayodhya आए थे 14 वर्ष के वनवास के बाद, तब भगवान राम के आने की खुशी में जो Ayodhya में उत्सव मनाया गया था उसी को दीपावली कहा गया था। दीपावली जब Ayodhya में जब भगवान राम आए थे वापस 14 वर्ष का वनवास करके, तब पूरी Ayodhya को दीपों से सजाया गया था और उत्सव मनाया गया था भगवान राम के वापस आने की खुशी में। तभी से दीपावली को मनाया जा रहा है प्रतिवर्ष। तो दीपावली यदि आप Ayodhya में मनाते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा आप अपने आप को काफ़ी ज़्यादा खुशनसीब महसूस करेंगे और आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। हर साल Ayodhya में रिकॉर्ड तोड़ दिए जलाए जा रहे हैं। हर साल इतने ज़्यादा दिए जलाए जाते हैं कि पिछले साल का रिकॉर्ड टूट जाता है। तो यदि आप दीपावली के टाइम पर Ayodhya जी जा रहे हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा, आप काफ़ी ज़्यादा खुशनसीब महसूस करेंगे आपको, और वो दीपावली आप ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। Ayodhya जी पहुंचने का जो बेस्ट तरीका है वो है बाय ट्रेन। आप पूरे भारत में कहीं से भी डायरेक्ट ट्रेन लेकर Ayodhya जी पहुंच सकते हैं। Ayodhya जी में आपको अयोध्या जंक्शन और अयोध्या कैंट का रेलवे स्टेशन मिल जाएगा। तो आप पूरे भारत में कहीं से भी इन दो में से किसी एक रेलवे स्टेशन तक की डायरेक्ट ट्रेन लेकर Ayodhya जी पहुंच सकते हैं। इसके अलावा आपको पूरे भारत में कहीं से भी डायरेक्ट Ayodhya जी के लिए बस भी मिल जाएगी। आप रेड बस या मेक माई ट्रिप की सहायता से प्राइवेट बस की बुकिंग कर सकते हैं, जो कि आपको डायरेक्ट Ayodhya तक की मिल जाएगी। बात करें बाय फ्लाइट की, तो Ayodhya जी में अभी जो एयरपोर्ट है वो अभी एक्टिव नहीं है। तो अगर आप फ्लाइट से Ayodhya पहुंचना चाहते हैं तो जो नियरेस्ट एयरपोर्ट है वो है लखनऊ एयरपोर्ट। आपको लखनऊ एयरपोर्ट आना पड़ेगा अगर आप फ्लाइट से आना चाह रहे हैं। और लखनऊ एयरपोर्ट पहुंचने के बाद Ayodhya जी वहां से मात्र 150 किलोमीटर ही रह जाती हैं। तो आपको 150 किलोमीटर की दूरी आप चाहें तो यूपी रोडवेज़ की बसेस से भी कर सकते हैं। अगर आप बस से आते हैं तो आपको 200 से 250 रुपये का किराया लगेगा नॉन एसी बस में। एसी बस में आपके 500 से 700 रुपये लगेंगे और आप Ayodhya जी पहुंच जाएंगे। अगर आप टैक्सी या प्राइवेट व्हीकल से Ayodhya जी आ रहे हैं तो आपको पूरे रास्ते में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। सारे हाईवेज बढ़िया तरीके से बनाए गए हैं और पूरे रास्ते आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस होगा। तो इस तरह आप रेल, सड़क और हवाई मार्ग के रास्ते Ayodhya जी पहुंच सकते हैं। बात करें Ayodhya जी में रुकने की व्यवस्था के बारे में, तो वैसे तो यहाँ पर अभी बहुत ज़्यादा होटल वगैरह नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको फिर भी कई होटल रूम ऐसे मिल जाएंगे जहाँ पर आपको 500 से 700 रुपये में कमरा मिल जाएगा। इवन 700-800 रुपये में यहाँ पर आपको एसी रूम मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सस्ते में कमरे मिल जाएंगे और वो भी बढ़िया वाले, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रुकने की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर आपको कुछ धर्मशाला भी मिल जाएंगी, जैसे कि एक धर्मशाला है बिड़ला धर्मशाला। बिड़ला धर्मशाला में आपको 250 रुपये से लेकर 1600 रुपये तक कमरे मिल जाएंगे। तो जैसा आपके लिए सूटेबल रहे, जो रूम आपके लिए सूटेबल रहे आपके बजट के अकॉर्डिंग आप उस रूम को ले सकते हैं बिरला धर्मशाला में। यह धर्मशाला सुग्रीव किला के पास में है, जहां पर आपको बड़ी आसानी से कमरे मिल जाएंगे और आप यहां पर स्टे कर सकते हैं। इसी तरह यहां पर एक दो धर्मशाला और हैं जहां पर आप रुक सकते हैं और वहीं पर आपको इनके बारे में जानकारी मिल जाएगी। बात करें खाने पीने की व्यवस्था के बारे में, तो यहाँ पर आपको 80 रुपये से लेकर 120 रुपये तक में खाने की थाली मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, काफ़ी कम प्राइस में यहाँ पे आपको खाना भी मिल जाएगा। हमने Ayodhya जी पहुँचने से लेकर Ayodhya जी में रुकने और खाने पीने की व्यवस्था तक के बारे में जान लिया है और अब हम जान लेते हैं कि Ayodhya जी घूमना कैसे है, आप कहाँ कहाँ घूम सकते हैं। तो आप पूरा Ayodhya घूमने का सफ़र सरयू नदी के घाट पर स्नान करके शुरू कर सकते हैं। आप सबसे पहले सरयू नदी चले जाएं, वहां पर आप स्नान कर लें, क्योंकि यही वो जगह है जहां पर भगवान श्री राम अपने तीनों भाई लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न जी के साथ नहाया करते थे। तो आप सबसे पहले सरयू नदी के घाट पर जाकर सरयू नदी में स्नान कर लें। सरयू नदी में स्नान करने के बाद आप राम की पौड़ी जा सकते हैं, पास में ही है सरयू नदी से। यहाँ पर सरयू नदी का पानी ही अंदर की तरफ आता है और राम की पौड़ी बनी हुई है। तो आप चाहें तो यहाँ पर भी स्नान कर सकते हैं, आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। दीपावली के टाइम पर इस जगह को काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से सजाया जाता है, हर तरफ आपको दिए ही दिए देखने को मिलेंगे। तो राम की पौड़ी पर आप जाना ना भूलें। सरयू नदी या राम की पौड़ी में स्नान करने के बाद आप नागेश्वर मंदिर जा सकते हैं, वहाँ पे दर्शन कर सकते हैं। नागेश्वर मंदिर राम की पौड़ी पर ही स्थित है, तो आप राम की पौड़ी पे स्नान करने के बाद आप नागेश्वर मंदिर में दर्शन कर सकते हैं। इसके बाद आप प्रस्थान करें हनुमानगढ़ी टेम्पल के लिए। हनुमानगढ़ी टेम्पल वो जगह है जहां पर हनुमान जी 6 इंच की मूर्ति के रूप में विराजमान है। यह टेम्पल हनुमान जी का घर है और रावण का वध करने के बाद जब भगवान श्री राम, सीता माता, लक्ष्मण जी और हनुमान जी वापस Ayodhya आए थे, तब राम जी ने हनुमान जी का घर Ayodhya में ही स्थापित करवा दिया था और यहाँ हनुमानगढ़ी यानी कि हनुमान जी का मंदिर बनवाया था। राम जी ने हनुमान जी से कहा था कि जो भी मेरे दर्शन करने आएगा वो मेरे दर्शन करने से पहले आपके दर्शन करेगा। तभी से हनुमान जी इसी जगह से राम जी और Ayodhya जी की रक्षा कर रहे हैं और ऐसा माना जाता है कि आज भी शाम 4 बजे हनुमान जी इस जगह पर यानी हनुमानगढ़ी में आते हैं। तो पहले आप हनुमानगढ़ी में हनुमान जी के दर्शन कर लीजिए।
और हनुमान जी के दर्शन करने के बाद आप प्रस्थान करें भगवान श्री राम के दर्शन करने के लिए, जिसके लिए आपको ram janmabhoomi जाना पड़ेगा, जहां आपको रामलला के रूप में भगवान श्री राम के दर्शन होंगे। हनुमानगढ़ी टेम्पल से ram janmabhoomi पहुंचने के लिए आपको बैटरी रिक्शा मिल जाएंगे, जो कि आपसे 10 रुपये तक चार्ज करेंगे और आपको हनुमानगढ़ी टेम्पल से ram janmabhoomi तक छोड़ देंगे। ram janmabhoomi वह जगह है जहां भगवान श्री राम का जन्म हुआ था और इसी वजह से यह जगह सनातन धर्म में काफ़ी पूजनीय है। राम मंदिर को हिंदुत्व की नींव माना जाता है और यहाँ भगवान श्री राम का भव्य मंदिर भी बन रहा है। अभी भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है, इस वजह से यहाँ आपको रामलला की मूर्ति स्थापित की हुई मिलेगी, जिनके आप दर्शन कर सकते हैं। जब आप रामलला के दर्शन करने जाएंगे तो यहाँ कैमरा, पर्स, मोबाइल एक्सेट्रा कुछ भी अलाउड नहीं है, तो आपको पहले ही कुछ शॉप्स पर लॉकर वगैरह मिल जाएंगे, जहाँ आपसे 40 रुपये चार्ज किए जाएंगे और आप अपना सारा सामान उन लॉकर्स में रख सकते हैं। भगवान श्री राम के रामलला के रूप में दर्शन करने के बाद आप ram janmabhoomi न्यास कार्यशाला जा सकते हैं, जहां आपको भगवान श्री राम के मंदिर के निर्माण में जिन पत्थरों का इस्तेमाल होना है उनका कार्य होता हुआ दिखेगा। और साथ ही साथ यहां पर आपको भगवान श्री राम के मंदिर का एक मॉडल भी देखने को मिल जाएगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि जब भगवान श्री राम का मंदिर भव्य मंदिर बनकर तैयार हो जाएगा तो वो कैसा दिखेगा। तो उसका एक मॉडल भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर आप कनक भवन घूमने चले जाइए। कनक भवन वो जगह है जो रानी कैकई द्वारा माता सीता को मुंह दिखाई में दिया गया था और फिर भगवान श्री राम और सीता माता इसी जगह पर रहने लगे थे। कनक भवन पूरी Ayodhya की सबसे खूबसूरत जगह है और आप इस जगह को किसी भी कीमत पर बिल्कुल भी मिस ना करें। आप इस जगह पर ज़रूर घूमने जाएं। यह जगह 12 मिनट की पैदल दूरी पर है। आप जब ram janmabhoomi में रामलला के दर्शन कर लेंगे तो 12 मिनट की पैदल दूरी पर आप इस मंदिर तक पहुंच सकते हैं, जो कि लगभग 900 मीटर का डिस्टेंस है। आप चाहें तो राम janmabhoomi से बैटरी रिक्शा भी कर सकते हैं और अगर आप पैदल कंफर्टेबल हैं तो आप पैदल पैदल ही कनक भवन तक पहुंच सकते हैं। फिर कनक भवन से लगभग 400 मीटर की दूरी पर आपको अमावा राम मंदिर नाम की जगह मिल जाएगी, जहां आपको राम जी की रसोई देखने को मिलेगी। इस जगह पर प्रतिदिन श्रद्धालुओं को निःशुल्क भोजन करवाया जाता है। तो आप कनक भवन घूमने के बाद अमावा राम मंदिर में जाकर भगवान श्री राम का प्रसाद ग्रहण कर सकते हैं। कनक भवन से वॉकिंग डिस्टेंस पर आपको दशरथ महल मिलेगा, आप दशरथ महल घूमने जा सकते हैं। ये वही महल है जो कि त्रेता युग में भगवान श्री राम के पिताजी राजा दशरथ जी का महल हुआ करता था और इसी महल में भगवान श्री राम को 14 वर्ष का वनवास का आदेश सुनाया गया था। तो यहाँ आप जरूर घूमने जाएं। फिर आप देवकाली मंदिर में दर्शन करने जा सकते हैं, जो कि सीता माता की कुलदेवी का मंदिर है, तो आप यहाँ भी दर्शन कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर कई प्लेसेस और मंदिर और भी हैं जहाँ आप घूमने जा सकते हैं, दर्शन करने जा सकते हैं। जैसे कि आप सुग्रीव किला भी जा सकते हैं। सुग्रीव किला वो जगह है जो कि भगवान श्री राम द्वारा सुग्रीव जी को दिया गया था। इन सब के अलावा आप शाम को सरयू नदी के घाट पर आरती अटेंड करना बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन शाम को भव्य आरती होती है सरयू नदी पर, तो आप सरयू नदी पर आरती में शामिल हो सकते हैं। पूरी Ayodhya जी घूमने का जो सबसे बेस्ट तरीका है वो है बैटरी रिक्शा। आप बैटरी रिक्शा की सहायता से पूरी Ayodhya जी घूम सकते हैं। आप पूरी Ayodhya जी में एक जगह से दूसरी जगह पर मात्र 10 रुपये में बैटरी रिक्शा की सहायता से जा सकते हैं। तो Ayodhya जी में सारी प्लेसेस, सारे मंदिर वगैरह 3 से 4 किलोमीटर की रेंज में ही है, तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। आप 3 से 4 किलोमीटर के अंदर अंदर ही सभी प्लेसेस को, सभी मंदिरों को कवर कर सकते हैं। वैसे तो Ayodhya जी की प्रमुख जगहों पर, प्रमुख टूरिस्ट प्लेसेस या मंदिरों पर घूमने के लिए एक दिन का समय काफ़ी है। आप 1 डे 1 नाइट का टूर प्लान कर सकते हैं जो कि इनफ रहेगा। और अगर आप एक डे के टूर पर यहाँ आते हैं तो आपके लगभग 800 से 1000 रुपये पर पर्सन खर्च हो जाएंगे। अगर आप Ayodhya जी के सभी मंदिरों के अच्छे से दर्शन करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम 2 दिन का समय होना चाहिए, जिसमें आपके लगभग 1500 रुपये पर पर्सन तक खर्च हो जाएंगे। इन 2 दिनों में आप Ayodhya जी के सभी मंदिरों को कवर करने के साथ साथ कुछ प्लेसेस जो Ayodhya जी से बाहर आउटस्कर्ट में पड़ती हैं, आप उन प्लेसेस को भी कवर कर पाएंगे। तो आपके पास अगर 2 दिन का समय है, आप अच्छी तरह से पूरी Ayodhya जी को कवर करना चाहते हैं, एक एक जगह पर घूमना चाहते हैं, तो आप कम से कम 2 दिन का समय लेकर आइए। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं आपको ये पूरी Ayodhya जी की वीडियो पसंद आई होगी, पूरी जानकारी पसंद आई होगी। यदि अब भी आपके मन में कोई सवाल बच रहा है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं निश्चित रूप से आपका जवाब जरूर दूंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।